इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। L-Asap injection is used in the treatment of some kinds of cancer of white blood cells, यानी कि ल्यूकीमिया। इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह के अनुसार अन्य प्रकार के कैंसर के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल अकेले या कभी-कभी कॉम्बिनेशन कीमोथेरेपी के भाग के रूप में कुछ अन्य दवाओं के साथ किया जा सकता है। L-Asap injection is given as an injection by the doctor, but try to have it the same time each day to make sure it has the best effect. आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आवश्यक खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत है। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज किस स्थिति के लिए चल रहा है और यह समय समय पर बदल सकता है। आपको इसे ठीक वैसे लेना चाहिए जैसा आपके डॉक्टर ने बताया हो। इसे गलत तरीके से या अधिक मात्रा में लेने से बहुत गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आपको दवा के फ़ायदे दिखने या महसूस होने में कई हफ्ते या महीने लग सकते हैं, लेकिन जब तक आपका डॉक्टर न कहे इसे लेना बंद न करें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सांस फूलना, रैश, उल्टी, एंजियोडिमा यानी कि त्वचा की अंदरूनी परतों में सूजन और मिचली आना शामिल हैं। यह ब्लड शुगर लेवल बढ़ा सकता है, इसलिए आपके ब्लड शुगर लेवल, इलाज के प्रति आपके रिस्पॉन्स और किसी भी साइड इफ़ेक्ट की निगरानी करने के लिए नियमित ब्लड टेस्ट की ज़रूरत होती है। आपको अतिरिक्त तरल पीने की सलाह दी जाती है ताकि आप अधिक यूरिन पास कर सकें। इससे ब्लैडर और किडनी की समस्याओं की रोकथाम करने और आपकी किडनी को अच्छी तरह से काम करने में मदद मिलेगी। यह दवा आपके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को कम कर सकती है और इन्फेक्शन की संवेदनशीलता को बढ़ा सकती है। ये संक्रमण कभी-कभी जानलेवा हो सकते हैं। इलाज के दौरान गर्भवती होने या बच्चे का पिता बनने से बचने के लिए असरदार गर्भनिरोधक का इस्तेमाल करना आवश्यक है। इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं, गर्भ धारण करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।